हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस हफ्ते की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। आप सभी लोगों को पता है बजट से रिलेटेड। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले टोटली क्या-क्या एक्सपेक्टेशन है बजट को लेकर, ठीक है। अभी वैसे तो देखा गया तो लिस्ट तो काफ़ी लंबी होती है, बट अगर हम लोग कहें ना कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी इन पॉइंट्स के बारे में डिस्कशन होगा, मार्केट भी बहुत ज़्यादा अलर्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो बजट में देखा गया तो एक्सपेक्टेशन तो हमेशा हायर लेवल पे ही रहती है। हर एक सेक्टर हमारे लिए कुछ ना कुछ तो बढ़िया होगा, उसी से रिलेटेड हमेशा मतलब एक्सपेक्टेशन लेकर तो चलता रहता है। एंड अगर देखा गया तो एक्सपेक्टेशन ब्रेक्स भी हो जाते हैं, एंड उसके बाद हम लोगों ने देखा है जिनके एक्सपेक्टेशन ब्रेक होते हैं वहाँ शेयर्स में हम लोग को गिरावटें भी देखने को मिल जाती है। सो इस वक्त की बजट की अगर हम लोग बात करें कौन कौन से सेक्टर सबसे ज़्यादा फोकस में रहेंगे, उससे रिलेटेड हम लोग बात करेंगे। उसके अलावा और क्या-क्या चीज़ें, मतलब बोलते हैं ना हर एक बजट से रिलेटेड एक सेंटर ऑफ पॉइंट का एक, एक अट्रैक्शन होता है कि हाँ भाई ये वाला जब चीज़ें निर्मला सीतारमन जी बोलना स्टार्ट करेगी, पूरे बाजार मतलब एकदम बोलते हैं ना कि अलर्ट होके सुनेगा करके, पूरी मतलब भारत देश की अगर हम लोग बात करें पूरी दुनिया उस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से सुनेगी, वो कौन सा पॉइंट होगा। तो सारी चीज़ें ए टू जेड इस वीडियो में यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप कवर यहाँ पे होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रा के ऊपर वैसे भी फोकस सरकार का रहता है, क्योंकि अगर आपको डेवलपिंग से डेवलप इकोनॉमी की ओर जाना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर आप लोगों को मजबूत खर्च करना ही पड़ेगा, इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा, जिसको हम लोग कैपिटल एक्सपेंडिचर कैपेक्स के नाम से भी जानते हैं। सो, हमेशा देखा गया तो कैपेक्स हमेशा हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिला है, ठीक है। लास्ट वक्त के भी बजट की अगर हम लोग बात करें तो सरकार ने अच्छा कैपेक्स अनाउंस किया था। सो, जितना ज़्यादा कैपेक्स हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को मिलेगा उतना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर वाली कंपनीज को उतना ही अच्छा हम लोगों को न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिलता रहेगा। सो डेफिनेटली इससे रिलेटेड फोकस तो बाजार में यहाँ पे हमेशा रहता ही है। ये अभी के बजट की बात नहीं, हर बजट का पहला वाला पॉइंट जो रहता है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर फोकस रखना यहाँ पे होता ही है। देन अगर हम लोग सेक्टर वाइज बात करें दोस्तों तो खास करके रेलवे सेक्टर तो फोकस में रहते हैं। ये पहले railway budget अलग से हुआ करता था, बाद में उसको क्लब किया गया union budget के साथ ही। तो डेफिनेटली यहाँ पे रेल बजट से रिलेटेड क्या अनाउंसमेंट रहेगा, कोई सरप्राइज रहेगा या नहीं रहेगा, एक देखने वाली बात तो जरूर यहाँ पे रहती ही रहती है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो defence sector, yes defence sector से रिलेटेड एक और खबर यहाँ पे सामने आ चुकी है कि शायद से, शायद से सरकार डिफेंस बजट में थोड़ा सा और इजाफा कर ले करके। अभी देखो ये सब कुछ शायद भी ही होगा, क्योंकि होगा नहीं होगा वो तो अभी हम लोग को 23 तारीख को ही पता यहाँ पे चलने वाला है। सो डिफेंस से रिलेटेड जितना बजट का अलोकेशन बढ़ेगा उतना ही डिफेंस कंपनीज के लिए अच्छा रहेगा, बिकॉज जितना डिफेंस बजट बढ़ते चला जाएगा उतना ही डिफेंस कंपनीज को ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट सरकार की ओर से मिलेंगे। ये उसके पीछे का एक इंडिकेशन यहाँ पे हम लोग को इनडायरेक्टली देखने को मिल जाता है। तो इसलिए डिफेंस वाली कंपनियां भी रडार के ऊपर जरूर यहाँ पे आप लोगों ने बजट के दिन रखनी चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला कि हर एक बजट में एक गोल्डन पॉइंट होता है कि भाई इसके ऊपर तो फोकस रहेगा ही रहेगा। और ये वाला जो बजट है ना दोस्तों, उसका अगर आपको टाइटल भी बनाना है तो दोस्तों अल्टीमेटली ये जो बजट है वो सबसे ज़्यादा टैक्स के हिसाब से फोकस में रहने वाला बजट है।
अगेन कहना चाहूँगा कि हर वक्त टैक्स को लेकर तो हर कोई यही चाहता है कि भाई टैक्स कम हो कम हो करके, बट नहीं, इस वक्त की बजट की बात करें बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे, बहुत सारे एक्सपर्ट की बात करें, जितने भी पुराने हम लोगों को एक्सपर्ट रहते हुए देखने को मिल चुके हैं, जो सरकार में पहले काम करते थे, उन्होंने भी बोला है कि सरकार ने यहाँ पे क्या करना चाहिए, कंजम्पशन को बढ़ाने के लिए अगर आपको जीडीपी बढ़ाना है, ग्रोथ आगे लेके जानी है, तो जीडीपी के फॉर्मूला में तो आप सभी लोगों को पता है कंजम्पशन ये सबसे बड़ा फैक्टर हम लोग को देखने को मिल जाता है, उसका वेटेज होता है। और अगर कंजम्पशन को बढ़ाना है तो लोगों के हाथ में पैसा आना चाहिए, तो लोगों के हाथ में पैसा कैसे आप दे सकते हो? इनडायरेक्टली नोट छाप के, मतलब डायरेक्टली नोट छाप के तो दे नहीं सकते, तो इनडायरेक्टली आपको क्या करना है, यहाँ पे टैक्सेस को कुछ हद तक कम करना है। तो अगर पहले लोग यहाँ पे दस हज़ार का टैक्स देते थे फॉर एग्जांपल, अगर वो टैक्स दस हज़ार के बदले अगर वो आठ हज़ार देना स्टार्ट करे, सात हज़ार देना स्टार्ट करे, उनके हाथ में बचेगा कि नहीं कुछ पैसा? तो उस पैसे से क्या करेंगे, कुछ सामान खरीद लेंगे, कुछ चीज़ें खरीद लेंगे, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, कंजम्पशन बढ़ेगा, जीडीपी ग्रोथ के हिसाब से चीज़ों को फ़ायदा होगा। तो हर कोई यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस वक्त बजट में काफ़ी एक्सपेक्टेशन लेकर चल रहा है कि टैक्सेस में हम लोग को बड़ी कटौती देखने को यहाँ पे मिल सकती है करके। एंड टैक्स मतलब मैं income tax की यहाँ पे पहली बात कर रहा हूँ। सो सैलरीड क्लास की अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज़्यादा अगर कोई टैक्स देता है हमारे देश में तो salary वाले लोग ही यहाँ पे देते हैं और वो कुछ कर भी नहीं सकते। जो भी उनके हाथ में जो salary आ ही जाती है वो टैक्स कट करने के बाद ही आ जाती है, ठीक है। बिजनेसमैन की कहानी अलग होती है, वो पहले कमाते हैं, टैक्स प्लानिंग करके यहाँ पे उसके हिसाब से जो भी टैक्स बनता है वो दे देते हैं। salary वालों को कोई डिडक्शन नहीं, कुछ भी नहीं, डायरेक्टली टैक्स कट कुट करने के बाद ही अकाउंट में पैसा क्रेडिट हो जाता है, बाद में फॉर्म 16 मिल जाता है और उसे वो आईटीआर फाइल कर देते हैं। सो सैलरीड क्लास काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को यहाँ पे एक्सपेक्ट लेकर चल रहे हैं कि भाई हमारे लिए कुछ तो यहाँ पे राहत होगी। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें दोस्तों, एक चीज़ होती है स्टैंडर्ड डिडक्शन। अगर आप आईटीआर फाइल करते होंगे तो salary के नीचे आप सभी लोगों को पता है अलग अलग आप लोगों को डिडक्शन दिए जाते हैं, तो उसमें से आप लाल निशान देख सकते हो, वो कौन सा है, स्टैंडर्ड डिडक्शन करके, जो कि पचास हज़ार फिलहाल तो देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इसको डबल किया जाए। डबल मतलब कितना, एक लाख तक सरकार कर सकती है, ऐसा अनुमान बाजार लगा रहा है भाई कि इस चीज़ के चलते थोड़ी तो राहत मिलेगी। तो अभी होगा नहीं होगा तेईस तारीख को पता चल जाएगा। सो ये एक अनुमान फिलहाल तो बाजार लगाकर यहाँ पे चल रहा है। देन अगर हम लोग बात करें, दो टाइप के टैक्स रिजीम अभी बन चुके हैं, एक नया अ, मतलब एक पुराना एग्जिस्टिंग ओल्ड एंड एक दूसरा नया वाला। तो वहां पे भी अगर देखा गया दोस्तों कुछ बदलाव की बातें हो रही है, प्लस उसी के साथ साथ जो बेसिक टैक्स यहाँ पे लगता है, ठीक है, जो एग्जेम्पशन की अगर हम लोग बात करें, वो एग्जेम्पशन भी बढ़ाने से रिलेटेड लिमिट की बात यहाँ पे हो रही है, ठीक है। जैसे कि बोला जा रहा है कि भाई पाँच लाख तक टैक्स नहीं लगता है, तो बोला जा रहा है छः तक कर दो, सात तक कर दो, ठीक है, मतलब एक रफली में बात यहाँ पे बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे एग्जैक्टली क्या होता है करके, मतलब अगर टैक्स का स्लैब अगर बेसिक से यहाँ पे नीचे से अगर एग्जेम्पशन वाला अगर बढ़ा दिया तो क्या हो जाएगा, जो लोग पहले यहाँ पे टैक्स दिया करते थे एक मिनिमम अमाउंट के ऊपर, तो वो उनको टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो अगेन उनके हाथ में पैसा बच जाएगा। तो उस चीज़ों से वो क्या करेंगे, कंजम्पशन बढ़ा देंगे, कुछ चीज़ें यहाँ पे खरीद लेंगे, तो इकोनॉमी में थोड़ा बहुत मदद होगी। तो ये भी एक अनुमान यहाँ पे लगाया जा रहा है, होगा नहीं होगा तेईस तारीख को पता चल जाएगा। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों सैलरीड क्लास की, अगर सैलरीड नहीं कह सकते, अभी हर किसी में ये आ ही जाता है, deduction under chapter six A की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, ये कौन सी बात होती है, अरे जो सारे डिडक्शन हम लोग को देखने को मिल जाते हैं ना, उसमें से एक पॉपुलर डिडक्शन हम लोग को देखने को मिल जाता है, वो होता है एटी सी।
शुरुआत ही इसी से होती है। सो एट्टी सी किससे रिलेटेड होती है? तो आप इंश्योरेंस से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, लाइफ इंश्योरेंस की बात करें, ठीक है, जो प्रीमियम यहाँ पे भरते हैं उससे रिलेटेड डिडक्शन मिलता है। मैक्सिमम कितना मिलता है हम लोगों को यहाँ पे डेढ़ लाख के आसपास तक ये डिडक्शन हम लोग को एट्टी सी के अंदर देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, मैंने इंश्योरेंस ही सिर्फ यहाँ पे बोला है, और भी अलग अलग चीज़ें यहाँ पे रहती है। ये देखो, ये लिस्ट मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे ओपन कर दी, जिसमें एलआईसी का प्रीमियम भी, लाइफ इंश्योरेंस का प्रीमियम रहता है। पीपीएफ में अगर आप निवेश करते हो, ठीक है, उससे बेनिफिट मिलेगा। ईपीएफ की बात करें, ईएलएसएस की अगर हम लोग बात करें, बहुत सारी ये लंबी लिस्ट देखने को मिल जाती है। एंड आपको पता है ये डेढ़ लाख तक ही आपको वो क्या मिल जाता है, एग्जाम्पशन यहाँ पे मिल जाता है। सो इसको भी बढ़ाकर दो लाख तक यहाँ पे लिया जा सकता है, ऐसी बातें की जा रही है, रिक्वेस्ट तो की जा रही है। अभी सरकार ने माना है, निर्मला सीतारमन जी ने माना है, नहीं माना है, तेईस तारीख को पता है यहाँ पे चल जाएगा। तो ठीक है, ये देखो, ये जो हम, हम बात करते हैं ना डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स है, जो आईटीआर भरने के बाद आपको यहाँ पे डिडक्शन मिलता है, एटी सी में ही बात यहाँ पे की जा रही है। बाकी से रिलेटेड तो एटी ई की बात करें, डी की बात करें तो कोई खास अभी तक यहाँ पे मतलब रिक्वेस्ट तो हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही। थोड़ा सा टीटीए के बारे में भी बातचीत यहाँ पे की जा रही है, सेविंग से रिलेटेड इंटरेस्ट एफडी के ऊपर जो यहाँ पे मिलता है करके, उससे रिलेटेड भी बोला जा रहा है भाई इसको भी थोड़ा सा बढ़ा दो करके ताकि लोग सेव करें। तो देख लेते हैं क्या एक्सपेक्टेशन फुलफिल हो पाती है या नहीं। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो शेयर मार्केट के बारे में। शेयर मार्केट मतलब अभी टैक्सेस की बात हो रही थी तो शेयर बाजार से रिलेटेड जो टैक्स है इससे रिलेटेड भी काफ़ी हो हल्ला इस वक्त मचते हुए देखने को मिल चुका है। अभी शेयर बाजार में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक होते इन्वेस्टर। तो इन्वेस्टर क्या एक्सपेक्टेशन लेकर चल रहे हैं कि यहाँ पे STT जो हम लोग को लगते हुए देखने को मिल रहा है एंड उसी के साथ साथ Capital gain tax भी लगते हुए देखने को मिल रहा है, दोनों लग रहे हैं। ठीक है, पहले Capital gain tax था, फिर Capital gain tax को क्या कर दिया, इसको हटा दिया और क्या इंट्रोड्यूस कर दिया, STT इंट्रोड्यूस कर दिया। ठीक है भाई चलो STT दे देंगे। देन उसके बाद वापस दूसरी सरकार आ गई तो उन्होंने क्या कर दिया, यहाँ पे वापस कैपिटल गेन यहाँ पे लगाना स्टार्ट किया। बोले चलो ठीक है Capital gain ही दे देंगे, बट जो STT जो लगाया था उसको हटाया नहीं। मतलब समझ रहे हो यहाँ पे डबल टैक्सेशन हो गया। ठीक है, STT भी लग रहा है और Capital gain भी यहाँ पे दे रहे लोग। ठीक है, तो इससे काफ़ी लोग यहाँ पे गुस्सा है, परेशान है और इससे रिलेटेड बातचीत काफ़ी बार हो चुकी है। बट इस वक्त की बजट की बात करें, इस मुद्दे को काफ़ी हाईलाइट किया जा चुका है। अरे भाई एक तो कुछ रखो, STT रखो या फिर Capital gain tax रखो, दोनों आप रख रहे हो यहाँ पे। ठीक है, तो अभी मतलब उम्मीद क्या है, एक्सपेक्टेशन क्या है कि भाई कुछ तो हटेगा। हटेगा मतलब हर कोई ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि शायद से STT हटेगा करके, अभी होगा नहीं होगा अगेन तेईस तारीख को ही पता चल जाएगा। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो ट्रेडर वाले लोग, ट्रेडिंग करने वाले लोग, भाई इनके लिए तो मतलब बजट का दिन मतलब काफ़ी ज़्यादा पैनिक वाला होने वाला है। क्यों? क्योंकि अगर देखा गया जो ट्रेडिंग के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, खास करके F&O के हिसाब से, आप सभी लोगों को पता ही है F&O से रिलेटेड जो भी डेटा निकल कर आ रहा है, ठीक है, उस हिसाब से अगर देखा गया तो काफ़ी मतलब परेशानी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सेबी परेशान है, आरबीआई परेशान है। सो फिलहाल यही बोला जा रहा है कि F&O के ऊपर बहुत ही हेवी टैक्स यहाँ पे लगाया जाएगा करके ऐसा बोला तो जा रहा है, थर्टी परसेंट के हिसाब से बोला जा रहा है। प्लस उसका नेचर भी चेंज करने की बात करें, बिजनेस के हिसाब से ट्रीट नहीं करेंगे, स्पेकुलेशन ट्रीट करेंगे या फिर लॉटरी के हिसाब से ट्रीट करेंगे या फिर क्रिप्टो के हिसाब से ट्रीट करेंगे। ठीक है, अगर जित कि जिस हिसाब से वो ट्रीट करेंगे उस हिसाब से उसका टैक्स ट्रीटमेंट बदल जाता है। अगर क्रिप्टो के हिसाब से ट्रीट किया, जो कि चांसेस मुझे तो नहीं लगता है इतना, मतलब क्रिप्टो जैसा ट्रीट करना, मतलब आप समझिए F N O ट्रेडिंग ही खत्म हो गई। अब ऐसा क्यों? क्योंकि क्रिप्टो में देखा गया दोस्तों तो तीस परसेंट टैक्स देना पड़ता है, और उसमें सबसे डेंजरस बात कौन सी होती है क्रिप्टो के हिसाब से, आपको कोई कॉम्पनसेशन नहीं मिलता है। कॉम्पनसेशन मतलब अगर आपका लॉस हुआ तो कोई वो सेट ऑफ नहीं होता है, ना ही वो कैरी फॉरवर्ड होता है। मतलब फ़ायदा हुआ तो सरकार को टैक्स दे दो तीस परसेंट के हिसाब से, पहले टैक्स कट करके चला जाएगा, ठीक है। टीडीएस के फॉर्म में जो चीज़ें होती है वो भी लाने की बात यहाँ पे कर रहे हैं F&O के ऊपर। एंड नुकसान हुआ तो वो भी सेट ऑफ करने को यहाँ पे मिलेगा नहीं करके, मतलब सिर्फ नुकसान ही नुकसान, ठीक है। तो ये भी चीज़ें बोली जा रही है। चांसेस तो मुझे कम लगते हैं कि क्रिप्टो के हिसाब से इसको ट्रीट किया जाएगा करके। बाकी चीज़ें क्या होती है, थर्टी परसेंट सीधा टैक्स यहाँ पे लगाएंगे लॉटरी के ही हिसाब से, ठीक है। मतलब आप पाँच परसेंट के भी ब्रैकेट में आते होंगे ना तो भी आपको तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा भाई। अगर ऐसा किया F&O से रिलेटेड तो काफ़ी ज़्यादा हम लोग को मार्केट में हो हल्ला मचते हुए भी शायद से देखने को यहाँ पे मिल जाए। अभी होगा नहीं होगा, यही सबसे बड़ा पॉइंट तेईस तारीख को देखने वाली बात रहने वाली है। Then छोटी मोटी चीज़ों की बात करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड कुछ एक्सपेक्टेशन रहेगी, इसको बढ़ावा देने से रिलेटेड इंश्योरेंस वाला अपना एक्सपेक्टेशन लेकर बैठे हुए हैं। Then cigarette वाली कंपनीज के ऊपर सिन टैक्स लगाने की बात यहाँ पे हर बजट में देखने को मिल जाती है। इनके ऊपर टैक्स ना लगना ही सबसे अच्छी बात यहाँ पे मानी जाती है, ठीक है। Then अगर हम लोग बात करें, यस, शिपिंग वाली कंपनीज को आप जरूर फोकस में रख सकते हैं। इस वक्त बजट में बोला जा रहा है शिपिंग से रिलेटेड अच्छी खबर आ सकती है करके, ठीक है। इनको आप जरूर अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। सो, अगर पूरे समरी की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो भाई इस बजट में टैक्सेशन को लेकर ही है भाई। टैक्स भी नॉर्मल, इसमें कुछ बड़ा बेड़ा मत देना, नॉर्मल नॉर्मल इसमें, ठीक है। बाकी चीज़ें जो क्या होने वाली है वो उसी से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिलने वाली। तो जितने भी एक्सपेक्टेशन वाले पॉइंट्स थे वो मैंने आप लोगों के सामने रख दिए। अभी इसके ऊपर अगर आप लोग एक, एक और अलग से वीडियो चाहिए कि कौन से स्टॉक्स को हम लोग स्टडी करें, शेयर्स को हम लोग स्टडी करें, ठीक है, तो जस्ट कमेंट सेक्शन में येस करके बोल देना। इसके ऊपर भी हम लोग आज नहीं तो कल वीडियो कवर कर ही देंगे कि कौन से स्टॉक स्पेसिफिकली यहाँ पे बाजार के वक्त, मतलब जब बजट यहाँ पे चलेगा तब फोकस में यहाँ पे रहेंगे बजट के चलते। तो जस्ट यस बोल देना कमेंट सेक्शन में, अच्छा रिस्पॉन्स आया तो ज़रूर इस वीडियो को भी हम लोग स्टडी करने की कोशिश जरूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पे क्लोज कर लेते हैं। पसंद आएगा तो आप लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।